हेलो दोस्तो आज हमारे पास एक प्लेश्टेशन टू है जिसका मोडल नंबर नो हजार चार आज हम इसकी लेंज की रिबिन चेंज करने वाले हैं यह वाली कि अध azul को इसका मैं मैं अभी आपको चला करता है इसमें प्रोब्लम क्या है और मुझे नहीं पता है कि प्रोब्लम सोर्फ होगी या नए तो तो इसकी प्रोब्लम यह है कि इसका लेन्स सही से बर्क नहीं कर रहा है ना इसके लेन्स में लाइट जल रही है अब यह मैं इसे ओन कर रहा हूँ यह देखिए जूम करके दिखाता हूँ इसके लेन्स पे इसके लेन्स में लाइट नहीं जल रही है तो मुझे यसा लगता है साइद इसकी रिबिन खराब हो गई है तो हम इस शीज वाली रिबिन को चेंज करेंगे अगी मैं इसे पावर से निकाल दे रहा हूँ अब हमें धीरे धीरे इसकी यह वाली पट्टी निकालना है आराम से यह वाली रिबिन को निकालना है और इसको इस तरह उठाना है इसमें नीचे लेंस में एक लोक होता है तो आप इस लोक को इसको पलेट के इस तरह से यह निकाल सकते हैं यह लोग है वैसे इसकी पट्टी मुझे ठीक ठाक दिख रही है फिर भी साइड हो सकता मारा लेंस खराब हो तो हम लेंस दूसरी वीडियो में चेक करेंगे फिलाल हम यह पट्टी चेंज करेंगे यह रिबिन तो वीडियो आप ध्यान से देखिए और वीडियो स्किप में कीजिए अगर आपको इस तरह की वीडियो अच्छे लगती है तो अबिश्टी इसे धीरे धीरे निकालना है तो रखता है यह अमारी पट्टी भी सही हो तो यह तूटने से खराब नहीं होगी खराब होने से बच जाईए इसमें भी एक लोख है तो इसे भी आपको ध्यान से खोलना है यह लोख मैं आपको दिखाता हूँ पास से यह लोख है तो यह हमारी साइट पट्टी खराबती यह देखिए काफी पुरान ही होने के बज़े से यह तूड गई है इसलिए हमारी लेंस में लाइट नहीं चल रही थी तो अब मैं पट्टी चेंज कर रहा हूँ चेमरा साइज से पकड़ो यह मेरे पास एक पुराने डिवीडी लेंस मरलब पी एस्टू की पट्टी है जिसका मोडल नमबर भी नोजार चाड़ी था मैं यही वाली पट्टी इसमें लगा रहा हूँ हम पी एस्टू की और भी वीडियो बनाएंगी जिसमें ओपी एल और इसमें सोप्केर डालते कैसे हैं गेम कैसे डालते हैं इस तरह की वीडियो और इनलोग किसे चेंज करते हैं पी एस्टू के रेमोट का इस तरह की हम बहुत सारी वीडियो बनाएंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए मैं यहाँ फेबी क्यों लगाऊंगा क्योंकि यह पुरानी गेम की पट्टी थी मेरी और इसका जो गम था वो खतम हो चुका है मेरे साथ से यह इतना चलेगा तो हम इसे बाद में भी यहाँ से चिपका सकते हैं आसानी से बग बग यह इतनी है तो हमें तो इसी नई साही है बिल्कुल साही लगाई है हमने तो यहाँ पर हम थोड़ा इसको ओवर फिक्स कर देंगे ताकि यह जगा से अगे ना पड़े अब हम लगाएंगे हमारे लेन्स को थोड़ी देर में इसे सूखने दे रहा हूं जब तक यह वीडियो इसकी फे तो दोस्तो यह पट्टी सूख चुकी है अब हम इसमें लेन्स लगा रहे हैं और फिर इसके बाद देखते हैं हमारे प्रोब्लम सूल्फ हूई या नहीं कि यह लगाते वक्त आपको काफी ध्यान से लगाना चाहिए क्योंकि यह बहुत पतली और नाजुक चीजे होती हैं कास कर यह और यह वाली पत्टी हैं हमने गलत लगा दिया बाती बात हैं हमें लगाना है कुछ इस तरीके से लेन्स काम पास करेंगे तो यही कुछ बात होती है जो ध्यान में रखके करना चाहिए जैसे कि मैंने गलत लगा दिया यह हमारी पत्तियां लग चुकी है यह हम इसमें पावर दे रहे हैं तो दोस्तों यह इसमें पावर आ चुका है मैं आपको दिखाता हूँ यहां से इंडिकेटर जल गया है और अब हम इसे ओन करते हैं बिल्कुल हमारा काम बन गया इसमें जो लेंज की प्रोब्लम थी वो एकदम सोल्ब हो चुकी है अभी मैं आपको पास से दिखाता हूँ जूम करके हमारा लेंज जल रहा है काक्वी अच्छी तरीके से यह देखिए है अलके अलके लाइट इसमें आई है अब मैं एका सीडी में टेस्ट कर रहा हूँ तो वो भी आप देखी लिए तो दोस्तों हमापास एक यह सीडी है जो कि स्ट्रीट किर्केट चेंपियन की है प्रेस्टेशन टू की अब हम इससे ट्राय करते हैं इस डिवी इसमें इसके लेंज में कुछ प्रोब्लम है तो यह था दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो कमेंट, लाइक, सेर और सब्सक्राइब तो आप करी लीजिएगा धरन्यबाद